आप सब की ओर से मैं भारत सरकार के लोग प्रिय और यसस्ती ग्रहे और स्वेकारता मंत्री मा भारती के यसस्ती सपूद आधनी अमित साजी का हिर्दे से स्वागत करता हूँ और इनंदन करता हूँ भाईो बेनो जो कहा सो करके दिखाया आधनी प्रधान मंत्री नरेंदर मोजी जी के नित्रतों में पूरे देश के अंदर भारती जनता पार्टी नित्रतों की सरकारों ने न केवल केंदर सरकार ने बलकि राज्यों की सरकारों ने भी जनता जनारदन के सामने जो बाते कहीं थी अक्सर सह उनका पालन करते वे उसे जमिनी धरातल पर उतारने का कारे किया वयो बेनो आज इसी का पैणाम है कि दुनिया के अंदर भारत की प्रतिष्टा बढ़ी है और 2017 में इसी उत्तर प्रदेश में आजने प्रणान मंत्री जी के मार्क जर्सन में और मानिय स्यमित साजी के नित्रित और रनीती के तहत जनता जनारदन भारती जनता पाल्टी को जो समर्थन और सयोग किया था आज उसका पैणाम है आजम गड़ने भले ही जो दो पूर मुख्य मंत्री दिये हो लोग सवा में सांसच चुन करके भेजे हो लेकिन उनके कारण आजम गड़ की पैचान धुमिल ही ही है पैचान का संकट आजम गड़ के सामने उन्होंने हमेशा खड़ा किया था ये वही आजम गड़ है 2017-2014 के पहले यहां का नौजवान जब देश के अंदर कहीं जाता था तो होटल में कमरा नहीं मिलता था धरमसाला में कमरा नहीं मिलता था पैचान का एक संकट खड़ा होकर कि आपके सामने पैचान का एक संकट खड़ा होता था लेकिन भाईो बेनो मौधी जी और अमित्साजी के नित्रत्तों ने आज जब भारत के अंदर सरकारें काम कर रही है उत्तर प्रदेश में उनके मार्क दर्सन में भारती जंता पार्टी नित्रत्तों की सरकार मिल लई है मुझे याद है जब सरकार का गठन होने जा रहा था तब मानियमि साजी ने कहा था कि पुरवांचल एक्सप्रेस वे को ऐसे बनाए कि जिस सेवा आजमगड के और पूरवी उत्तरवर्देश के विकास की बैकबून बन जाए आज पुरवांचल एक्सप्रेस वे आपके विकास की धूरी बन रही है आज आजमगड में एरपोर्ट बन रहा है अंतिम चर्णों में चलना है लगबस पिचानवे फीस्टी कारे पूरा हो गया है और भाईयो बेनो यह बिश्वविद्याल है जो आज यहाँ पर जिसकी आधार सिला रखी जा रही है यह बिश्वविद्याल है आजमगड को सचमुछ आर्यमगड बना ही देगा इसमें अब कोई संदे होना ही नहीं चाहिए भाईयो बेनो हम सब को इस वारे ने जानना होगा एक पैचान का संकट कौन लोग थे जो आपके सामने खड़ा किये थे यह लोग वही थे जो जाती के नाम पर बांटने वाले थे लेकिन अपने परिवार के लिए भरने वाले थे इन्हों ने अपने परिवार और अपने खांदान के बाहर कहीं नहीं जहाँ का आज परदेश में हम लोगों ने साथकी अस्तर पर साड़े चार लाख नौजवानों को अगर सरकारी नौकरी दी और लगभग तीन लाख नौजवानों को संबिदा के अधार पर नौकरी दीए साड़े साथ लाख नौजवान अगर अगर अज उत्तर परदेश के अंदर सरकारी नौकरी प्राप्त किया है तो भाईयों बेनों ये नौजवान मेरे या आमित्साजी के या मोधी जी के परिवार के हिस्से नहीं उत्तर परदेश के ही नौजवान है और आज के नातेदार रिष्टेदार होंगे लेकिन भाईयों बेनों हमें प्रसंता इस बात की होती है कि शलिए हमारे इस ब्रह्ट परिवार का कोई सदस्य तो कहीं न कहीं सरकारी नौकरी पाया दो लेकिन पहले होता क्या था नौकरी निकलती थी और नौकरी के साथ ही महाभारत के सभी रिस्थे निकल पड़ते थे वो सूनी में कहीं चाचा है कहीं मामा है, कहीं भानचा है, कहीं भतीचा है इस सभी निकल पड़ते थे करोना काल खंड में उन लोगों का जर्शन यहां पर नहीं हुआ होगा मैं आजमगडवाश्यों से पूछता हूँ कि आपके सांसत करोना में आपका हल्चा लेने आये थे में फिर भी नहीं आएंगे चुनाओ की सुगवगाहट होती है, तो यह लोग भी कभी कभी आपके बीच में आएंगे फिर गुमरहा करके चले जाएंगे बारती जनता पार्टी ने जो कहा था सुख करके दिखाया है और भायों बेनों आज यही कहने के लिए हम लोग आपके बीच में आये है कि मेरे लिए तो हार दिख प्रसंता की बात है क्योंकि आजमगड हम लोगों के एक कारिच छेतर का एक हिस्ता रहा है आप याद करिए 2007 में यही आजमगड में मुझ पर हमला हुआ था और तब मैं यहाँ पर आया था तब हम लोग आये थे यहाँ पर उस समय सिबली नेशनल कॉलेज में अजीत राय की इसलिए हत्या हो जाती थी क्योंकि वो अगिल भारतिय विद्यार्थी परिशत का कारे करता था और उसने बंदे मात्रम के लिए कहा था कि बंदे मात्रम का गायन गणतंत्र दिवस्पे होना चाहिए लेकिन भाईयो भेनो कालेज परिशर में ही प्रिंस्पल कारेले के पास ही उनकी हत्या हो जाती है और एक महिने तक F.I.R. तक दर्ज नहीं होती थी आज क्या किसी की हिम्मत है कि संग से कोई सरयाम हत्या कर ले आज कोई गुंडा किसी रहा चलती भी बेटी और बहन को छेड़ने का दुसास कर पाएगा अगर कोई करेगा तो उसे मालूम है कि दुर्योधन और दुसासन के क्या हल होए थे और भायो बेनो आज यही हम सब कहने के लिए आये हैं बिकास का हो, सुरक्षा का हो, गरीब कल्यान का हो करोना कालखंड में कितना अभूत पूरकारे प्रधान मंत्री मोधी जी के नित्रित्व में इस देश ने किया सरवाधिक, परवाधिक, कामगार और सर्मिक आजमगड जन्पद में भी आने वाले हैं वे सबी यहाँ पर आये थे एक लाग सेदिक संख्या आपके लिए आपके जन्पद में आई थी लेकिन उन सब को सुरक्षित घरों तक पहुंचाना भारती रेल ने फ्री में उनको यहाँ पर पहुंचाने की विवस्ता करना उस्तरप्रदेश परिवहन निकमस्यों ने पहुंचाने की विवस्ता करना उनकी फ्री में जाँच सभी लोगों के लिए फ्री में उपचार फ्री में रासन की विवस्ता तिरी में टेस और भाईो बेनो जो खाद्यान पिछली सरकारों में ब्लैक हो जाता था बंगला देश पहुंच जाता था वो खाद्यान घर घर तक हर ब्यक्षित तक पहुंचाने का कारेवा प्रधान मंत्री मोधी जी ने 2020 में साथ महिने तक 2021 में आठ महिने तक फ्री में खाद्यान दिया और खाद्यान ही नहीं दिया भाईो बेनो फ्री में वैक्षिन मुप्त में वैक्षिन कितने लोगों ने वैक्षिन लगाया है जिन लोगों ने नहीं लगाया वैक्षिन जल्दी लगा ले और आपके आज़ पास नद्री का कोई भी ब्यक्ति बचा है उसको भी फ्री में वैक्सीन लगा करके करोना महामारी को सदेव के लिए बोतल में जिन्ड की तरह भरने का काम कर दीजिए जिससे सामानय जीवन आकरी के जीवन और उसकी जीविका को बचाने के लिए प्रधान मंत्री मोधी जी के नित्रुत्तों में जो कारे चलना है उस कारे को हम तेजी के साथ आगे बढ़ा करके एक भारत स्रेश भारत की प्रिकल्पना को और भी तेजी दंग से आगे बढ़ा सकेंगे और इसलिए सरकार ने तै किया है भायो वेनो कि मई से लेकर के होली तक यानि होली से लेकर दिपावली तक फ्री में रासन प्रधान मंत्री मोदी जी ने उत्तर प्रदेश के पंद्रा करोड लोगों को दिया देश के अंदर असी करोड लोगों को दिया और सरकार ने तै कि दिपावली से के होली तक उत्तर प्रदेश के इन पंद्रा करोड़ लोगों को उम्ठी में राशन उपलब्द करवाने का कारे करेंगे पंद्रा करोड़ लोगों में अन्तोदे परिवारवानों को अन्तोदे काड़ दहरक को 35 किलो खाद्यान खाद्यान का मतब गेहूं और चावल एक किलो दाल एक किलो खाद्य टेल एक किलो चीनी और एक किलो नमक भी उनको मिलेगी दिस्वंबर के प्रसम सब्ता में ये मिलना प्रारंब हो जाएगा पात्र ग्रेश्टी परिवारों को प्रती यूनिट यानि हर यूनिट पे पाँच किलो खाद्यान अगर किसी परिवार में नौ लोग है तो उनको 45 किलो, 7 लोग है तो 35 किलो, 5 लोग है तो 25 किलो खाद्यान मिलेगा एक किलो दाल, एक किलो खाद्यतेल, एक किलो नमक उस परिवार को भी होली तक प्राप्त होगा बायो बेनो प्रधान मंत्री अन्योजना को होली तक बढ़ाने के लिए आप सब को बढ़ाई हर एक गरीब के जीवन को बचाने का एक कारेक्रम आगे बढ़ेगा दूसरा यहाँ पर विश्व विद्याले बननेगा अगले सत्र में प्रारम भी हो जाएगा आजमगड़ और मौ के चार सो महा विद्याले और दो लाग चासट हजार बच्चे उन महा विद्यालों में पढ़ते हैं उन सब को इससे संबद करके यहीं से डिगरी देने का कार्य भी यब इस विद्याले यहाँ पर कर देगा नएने पाठे करम चलेंगे आजमगड़ और मौ के नौजवानों को ले नौकरी और रोजकार के लिए भटकना नहीं पड़ेगा घर घर में उनको इस सब प्राप्प होगा और भायो बेनो अपने नौजवानों के लिए सरकार स्मार्ट फोन और टैबलेट लेकर के आ रही है आप देखना स्मार्ट नौजवान बनेगा यूपी काव अब मॉबाइल फोन और स्मार्ट फोन के मात्यम से और टैबलेट के मात्यम से ही सारी कद्विदिया घर में बैट करके ऑनलाइन उजिकेशन की पूरी भी वस्ता भी होने जा रही है इस सब के लिए आपको मैं बढ़ाई देता हूँ आजम गड़वासियों को मौव जनपद वासियों को इस विश्विद द्याले के लिए बढ़ाई मानिये ग्रह मंत्री जी का आभार और हिर्दे से सागत और अभिनिंदन करता हूँ मानिये धर्मेंदर प्रदान जी का स्वागत और अभिनिंदन करता हूँ कि नोंने आज यहाँ पर यहाँ के आजम गड़वासियों के लिए समय दे करके इस विश्विद द्याले के आधार सिला करने के लिए स्वयम मानिये ग्रह मंत्री जी स्वयम यहाँ पर पधारे हैं आप सब की और से में एक बार फिर से उनका हिर्दे से स्वागत और अभिनिंदन करते हूए बाड़ी को देताँ बिराम जैजे स्विराम बहुत बहुत धन्यवाद मानिये आपके प्रेरणा दायूद बोधन के लिए और अब मैं मानियी ग्रह एवं सहकारिता मंत्री मानियी श्री अमित शाहजी से अनुरोध करूँगी कि बटन दबा कर आजमगर राजेवें